Hanuman ji का जिक्र Mahabharat में भी आता है। तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक, और कम लोगों को पता है कि कृष्ण और अर्जुन गए थे Hanuman ji के पास। Hanuman ji, हमको वो वाली कहानी मालूम है Mahabharat की, जब हाँ, तो उनकी कई सिद्धियों में से Hanuman ji की सिद्धि थी कि वो जब चाहे अपना वजन इतना बढ़ा लें और जब चाहे जितना घटा लें, तो वो पूंछ नहीं उठा पाए, ये तो मालूम है।
भीम उनसे जंगल में मिले।
अब वो कहाँ रहते थे वहाँ भीम को पता चल गया था। तो भीम ने बोला कि हमारे पांडव की जो सेना है वो थोड़ी कमज़ोर है, Hanuman ji की मदद मांगते हैं। तो ये लोग गए Hanuman ji के पास कि आप हमारे साइड से लड़िए। तो Hanuman ji बोले कि अगर मैं आपकी तरफ से लड़ूंगा तो Mahabharat का पूरा पर्पज डिफीट हो जाएगा, क्योंकि मैं उतरूंगा तो गेम ओवर हो जाएगा, लेकिन आप आए तो मैं आपको खाली हाथ भी नहीं लौटाऊंगा। अर्जुन, मैं आपके रथ के फ्लैग पे बैठ जाता हूँ एज अ सिंबल। तो आप कभी भी देखेंगे ऐसी कोई भी तस्वीर जिसमें अर्जुन है और सारथी कृष्ण है, उनमें एक फ्लैग लगा रहता है और फ्लैग में हनुमान बने रहते हैं जो कि बैठे होते हैं, घुटने के बल बैठे रहते हैं। उसके बाद जब ये वॉर चालू हुआ तो अर्जुन एक तीर चलाते थे और कर्ण का जो रथ था वो कई फीट पीछे चला जाता था। फिर कर्ण एक तीर चलाते थे तो अर्जुन का 2-3 इंच पीछे जाता था। और कृष्ण तारीफ करते थे कर्ण की, क्या तीर चलाया। अर्जुन में ईर्ष्या भावना रही है हमेशा से, कहानियों में भी। तो अर्जुन को लगता था मैं मारता हूँ 20 फीट पीछे जाता है, वो मारते हैं मैं 2 इंच पीछे हिल जाता हूँ, तो ये तारीफ करना, 3-4 बार ऐसा हो गया। तो अर्जुन बिल्कुल बिफर गए और कृष्ण को बोले आप मतलब क्यों कर रहे हैं आप ऐसा, आप देखिए मैं कहाँ भेजता हूँ, वो इतना सही हिला देता, आप उसकी तारीफ करते। तो कृष्ण भगवान बोले कि अरे नादान, वो जिस रथ को हिला रहा ना उसमें हनुमान बैठे हुए हैं, तेरे को मेरे को हनुमान को हिला दे रहा है, तो तू सोच कि अगर हनुमान नहीं होते तो कहाँ जाता तू। तो हनुमान वहां भी रहे हैं। तो और हनुमान की